थाना ताजगंज देवरी रोड पचगई खेड़ा में ईंटों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली ने बाइक सवारों में टक्कर मार दी। हादसे में महिला और मासूम बच्ची की मौके पर मौत हो गई, जबकि बाइक चला रहा व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया है। गुस्साए लोगों ने रास्ता जाम कर दिया।
मधुनगर से देवरी होकर इरादत नगर जाने वाली सड़क पर हर रोज हादसे होते हैं। यह सड़क हादसों वाली सड़क हो चुकी है। थाना ताजगंज पजई खेड़ा में ईंटों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली ने बाइक सवारों को अपनी चपेट में ले लिया। बाइक पर बैठी सीमा और मासूम बच्ची की दर्दनाक मौत हो गई, जबकि बीरेंद्र गंभीर रूप से घायल हो गया है। सीमा बीरेंद्र की साली है। साली अपनी बच्ची के साथ बीरेंद्र की बाइक पर बैठकर शमशाबाद लहरा का पुरा से सैमरी जा रही थी, तभी हादसा हो गया।
अरे ट्रैक्टर आ रहा था उधर से ही उधर से ही बाइक आ रही थी। तो इतने आया बस साइड में वो दो चीज़ यार कैसे वो गिरी है या टक्कर चपेट खाई है तो वो
कितने कितने लोग थे बाइक पर?
बाइक पे एक बच्चा और माँ और एक ड्राइवर था।
बच्चे समेत तीन लोग थे।
तीन लोग।
एकदम इसकी चपेट में आ गए पूरी तरीके से।
टायर के नीचे।
अरे गड्ढे की वजह से गिर गई वो।
हाँ गड्ढे से रपटी हो या कैसी वो मतलब बाइक और मतलब लेडी और बच्चे के नीचे ऊपर होकर निकल गया था ट्रैक्टर।
गुस्साए लोगों ने देवी रोड पर जाम लगा दिया। मौके पर कई थानों का फोर्स पहुँच गया। काफी देर तक लोगों को समझाया गया। मौके पर मौजूद प्रधान का कहना था कि सड़क पर गड्ढे ही गड्ढे हैं, जिसके चलते हर रोज हादसे होते हैं। ईंटों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉलियां भी हादसों का कारण बनती हैं।
इस पे आए दिन लगभग रोजीना हादसा होता है। इतनी सड़क चौड़ी कम है, गड्ढा हो रहे हैं, गड्ढा मुक्त वैसे ही कह देते।
पूरी सड़क खराब है यहाँ से
यहाँ से दांतनगर तक ख़राब है पूरी सड़क।
लोगों की मौतें हो चुकी
हाँ हर आए दिन रो, रोजीना एक्सीडेंट होते हैं, रोजीना मरते हैं बेचारे। हाँ।
ये भी हादसा कैसे हुआ?
ये आ, पेट्रोल डाल के वो बेचारे दोनों जन प्राणी अटकाए जाए रहे और ऊपर उठ जातो ट्रैक्टर बजनते आए के बिन के ऊपर धर गया ट्रैक्टर, तो कुचल गए बेचारे, क्या करें। ट्रैक्टर ये भी गलत है कि ट्रैक्टरों में ईंट ले जा रहे हैं, इन पे कोई जुर्मानो ना कचू ना है, जो बंद होनी चाहिए।
मौके पर भाजपा जिलाध्यक्ष गिरिराज सिंह कुशवाहा भी पहुंच गए। ट्रैक्टर ट्रॉली को थाना ताजगंज पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया है। इस दर्दनाक हादसे के बाद परिवार में कोहराम मच गया है। परिवार के लोगों का रो रो कर बुरा हाल है। मधुनगर से देवरी होकर इरादत नगर जाने वाली सड़क बेहद बदहाल है। पूरी सड़क पर गड्ढे गड्ढे हैं। वाहन चलाना बेहद मुश्किल है। इतना ही नहीं, पैदल चलना भी इस सड़क पर काफ़ी मुश्किल साबित होता है। यही वजह है कि हर रोज़ हादसे होते रहते हैं। तमाम लोगों की जान ये सड़क ले चुकी है। कई बार शिकायतें की जा चुकी हैं, लेकिन इस सड़क की तरफ किसी का कोई ध्यान नहीं है। जब भी हादसा होता है एक्शन की बात कही जाती है, लेकिन उसके बाद सब कुछ ठंडे बस्ते में डाल दिया जाता है। यह हादसा भी बदहाल सड़क के चलते हुआ। अपने साथी अखिलेश दुबे के साथ राकेश कनौजिया, sea news agra.